Hello everyone and welcome to class number 33 of Autodesk Maya 2020 beginner series. So guys, अभी तक हम लोगों ने हमारे एक्स के मोस्ट ऑफ the जो कॉम्प्लेक्स शेप्स थे उन्हें हम लोगों ने अनरैप कर लिया। अब जो हमारे एक्स में जो बचे हुए पीसेस है उसे हम लोग कम्प्लीटली अनरैप कर लेंगे। जैसे बॉटम पीस था एंड जो रिंग्स थे और जो बटन्स थे, उन सब चीज़ों को हम लोग क्या करेंगे, आज हम लोग अनरैपिंग कर लेंगे। तो इसके बाद हमारा जो पूरा अनरैपिंग का प्रोसेस है वो फिनिश हो जाएगा और हमारा एक्स रेडी हो जाएगा टेक्सचरिंग करने के लिए। Alright, so hello everyone, welcome to GFX Gyan. मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर रोशन। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। ऑलराइट गाइस, तो ये है हमारा मॉडल। तो ये कुछ पीसेस है जो रिमेनिंग रह गए हैं, उन्हें हम लोग अनरैप कर लेते हैं। जैसे कि ये बॉटम पीस है, ये शू जैसा जो शेप है हैंडल का, इसे हम लोग को अनरैप करना है। इसे सेलेक्ट करते हैं, शिफ्ट आई दबाऊंगा मैं, अनरैप कर लूँगा। Let me just delete the history first. Right click करूंगा और इसके ऊपर हमारा जो एग्जिस्टिंग चेकर मैप है वो अप्लाई कर लेता हूँ। एंड हम लोग यूवी देख सकते हैं कैसी इसकी हालत है। ठीक है, if you just open the UV editor, और ये भी कम्प्लीटली मेस्ड अप है, तो इसे हम लोगों को क्विक फिक्स करना है। तो सबसे पहला तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक क्विक प्रोजेक्शन कर देता हूँ। तो you can do any kind of projection. Planar आप ले सकते हैं, ऑटोमेटिक ले सकते हैं, बेस्ट प्लेन, कैमरा बेस भी आप कर सकते हैं। So let me just show you camera base. तो कैमरा बेस क्या होता है, जब आप किसी एंगल से इस किसी ऑब्जेक्ट को देख रहे हैं तो उस सेम एंगल से आप क्या कर सकते हैं, प्रोजेक्शन कर सकते हैं। And this is how the projection will go. ठीक है, तो आप इस चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं क्या करूँगा, ये जो हमारा बॉटम पीस है, जो सोल है, वहाँ से मैं इसे सेपरेट कर लूँगा। एंड यहाँ पे मैं क्या करूँगा, एक सीम के लिए कट अप्लाई करूँगा। So let me just double click this thing and यहाँ पे इसे डबल क्लिक करूँगा कुछ ऐसा, एंड then इसे डिसलेक्ट कर देते जो इसमें कंटिन्यू हो रहा है, एंड हम लोग अप्लाई करते हैं कट। तो ये सीम अप्लाई हो गया। Now just double click this thing and इसे मैं सेपरेट कर लूँगा। अनफोल्ड करते तो ये हमारा ओपन होके ये सोल नीचे का ऐसे अनफोल्ड हो चुका है। Now let's select this entire piece और इसे भी हम लोग क्या करेंगे, क्विकली अनफोल्ड। ऑलराइट, तो ये तुरंत आप देख सकते हैं कैसे हमारा जो ज्योमेट्री है अनफोल्ड होके हो चुका है ready. So this is how it has unfold now. ठीक है, अब सिर्फ क्या करना है हम लोगों को, इसे थोड़ा सा स्ट्रेटन करना है। स्ट्रेटन इन the sense ये तो नहीं होगा, बट हम लोगों को ये जो टॉप के ये जो लाइन जा रही है, ये जो कर्व जा रहा है, यहाँ तक हम लोगों को उसे क्या करना है, स्ट्रेटन कर लेना है। So I can just go to UV, इसे हम लोग बड़ा कर लेते हैं and we can just select this pieces, यानी कि ये यूवीज को हम लोग सिलेक्ट कर लेते हैं लाइक this.
कुछ ऐसे, एंड then scale कर लूँगा मैं ऐसा, तो ये फ्लैटन हो जाएगा। Then I can just double click this thing, इसे भी मैं क्या करूँगा ऐसा स्केल करके फ्लैटन कर लूँगा, डबल क्लिक करूँगा। और यहाँ से चाहिए तो आप स्ट्रेटन यूवीज का भी इस्तेमाल कर सकते हो। हम लोगों को इसे you axis में करना है या वाई एक्सिस में, हम लोग we axis में हम लोग कर सकते हैं। तो U is like this axis, यानी कि एक्स एक्सिस में अगर उसे आपको फ्लैटन करना है तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। एंड we is like कि आपको अगर उसे वर्टिकली उसे अनफोल्ड करना है तो अब यहाँ पे वर्टिकली तो नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे एक सिंगल एज ये एक्सिस में हम लोगों ने इसे सेलेक्ट किया है, तो यू ही काम करेगा। तो हम लोग इसे मैनुअली भी इसे अनफोल्ड करके ऐसा रख सकते हैं। अगर मैं इसे दोनों सेलेक्ट करूँ तो you can see still it will unfold it in one axis only, कुछ ऐसा, ठीक है, like this. Then let's select this thing. अब मैं अगर इसे सेलेक्ट करूँ और अनफोल्ड करूँ we axis में, सी what happens. इस तरह से हम लोग क्या कर सकते हैं, इसे अनफोल्डिंग कर सकते हैं। Let's just select this and U axis select करें या we axis select करें, एंड you can see. अब इन बिटवीन जितने भी हमारे ये पीसेस है इसे हम लोग सेलेक्ट करके अनफोल्ड कर देते हैं, ठीक है। You can also try doing it unfold along U V, ठीक है, ऐसे आप ट्राई कर सकते हो एंड स्ट्रेटन करने की कोशिश कर सकते हो like this. Now select all of them, let's straighten it, right, see straighten, और ये आपके अनफोल्ड हो जाएंगे कुछ ऐसे, ठीक है। इस एच को भी आपको चाहिए तो आप अनफोल्ड कर दो। तो आपके पास मल्टीपल तरीके होते हैं, आप इसे मैनुअली भी ऐसा कर सकते हैं, अनरैप लाइक this. तो जैसे कि आपने सेलेक्ट किया तो पहले आप इसे you axis में मतलब यानी कि ऐसा अनफोल्ड कर ले, तो ये सिर्फ इस तरह से एक्स एक्सिस में ही सिर्फ अनफोल्ड होगा, वाई एक्सिस में नहीं होगा। एंड then चाहिए तो आप फिर इसे we axis में यानी कि we angle में आप इसे अनफोल्ड कर सकते हैं, एंड we में करेंगे तो इसे नीचे की तरफ चला जाएगा। एंड then आप यहाँ पे स्ट्रेटन कर सकते हैं। तो you can see how quickly it straightens the shape. Same आप इसके साथ भी कर सकते हैं, यहाँ पे भी आप इस पूरे शेप को सिलेक्ट कर लें, तो सिर्फ इसे पर अनफोल्ड कर किस एक्सिस में करना चाहते हैं वो सिलेक्ट कर ले, जैसे सिर्फ आप इसे you axis में करना चाहते हैं। अब स्ट्रेटन हम लोग इसे नहीं करेंगे वरना ये पूरा ज्योमेट्री मैसअप हो जाएगा, तो इसे तो फिलहाल हम लोग ऐसा ही रहने देंगे। So let's select the entire piece, unfold, unfold it like this, like so, ठीक है। तो ये पूरी तरह से हमारा पीस जो है ऐसा अनफोल्ड होके हम लोगों को मिल जाएगा, राइट।
हम लोग इसे ऐसा रख सकते हैं। So if you just see our texture you can see ये अब हमारा प्रॉपरली फ्लो हो रहा है, ये हमारा रिंग जैसा बन जा रहा है, तो ये प्रॉपर है। जब हम लोग यहाँ पे टेक्सचर ऐसा ड्रॉ करेंगे तो पूरे रिंग पे ऐसा ड्रॉ होगा। तो रिंग पे टेक्सचर बनाने से अच्छा होता है स्ट्रेट अगर हमारा ज्योमेट्री हो तो हम लोग सिर्फ एक लाइन खींचेंगे तो ऑटोमेटिकली हमारा टेक्सचर जो है इसके ऊपर राउंड में ट्रेवल करेगा। ठीक है, so this gives a good looks. तो ये अनरैप हो चुका है हमारा ये वाला piece. Let's just select all of them and इसे हम लोग फोर्थ शेल में यहाँ पे रख देते हैं कुछ ऐसे। और इस पीस को भी मैं क्या करूँगा यहाँ पे लेके आता हूँ। इसे भी चाहिए तो आप थोड़ा सा अनफोल्डिंग और कर सकते हो and you can try to scale this thing ताकि ये प्रॉपर स्केल में रहे। And let's just come to arrange, orient कर लेते हैं ताकि वो प्रॉपरली अपने एक्सेस में ओरिएंटेड रहे। ऐसा भी आप चाहिए तो मैनुअली भी उसे रख सकते हैं। ऑलराइट, तो ये हो गया अनफोल्ड। तो ये पीस हो गया रेडी। अब हम लोग चलते हैं दूसरे पीसेस की तरफ। अब यहाँ पे तो ये अगर आप देखेंगे तो this one and this one are similar, तो अगर आप चाहिए तो आप इसे डिलीट कर सकते हैं। सेम अगर आप देखेंगे तो ये जो बोल्ट वाला चीज़ है, यानी कि ये जो राउंड स्पीयर जैसा शेप था, यही हम लोगों को यहाँ पे भी मिल जा रहा है और यहाँ पे भी मिल जा रहा है इस तरह से। तो आप इसे चाहिए तो रख सकते हैं या फिर आप इसे डिलीट कर सकते हैं। अब मोस्टली तो जब आप इस शेप को बनाएंगे तो ये ऑलमोस्ट ऐसा ही आता है, अनरैप्ड ही आता है। अगर नहीं आता है तो आप इसे डिलीट कर दें and just simply unwrap this thing, यानी कि ये जो पीस है मैं इसे सेलेक्ट करूंगा and let me just separate this thing and you can see how it looks like. ठीक है, तो let's select this, go to UV and हम लोग क्या करेंगे, इसे प्लेनर देते एक Z axis में, apply and you can see ये हमारा अनफोल्ड हो गया। ठीक है, प्रोजेक्शन हो चुका है हमारा। अब इस वाले को सिलेक्ट करेंगे, इसके लिए भी सेम चीज करेंगे हम लोग, सिलेक्ट करते हैं UVW planar project unfold और ये हमारा ओपन होके इस तरह से ये हो चुका है रेडी। ठीक है, just to see how the texture goes, आप इसके ऊपर टेक्सचर अप्लाई कर सकते हैं। तो आप दोनों पीसेस को सिलेक्ट कर लें, राइट क्लिक करें, असाइन एग्जिस्टिंग मटेरियल एंड हमारा जो यूवी टेक्सचर वाला है उसे आप अप्लाई कर दें। So this looks good. Okay, and हम लोग इसे यहाँ ले जाते हैं, इसे यहाँ ले आते हैं, इसे छोटा करके ऐसा रखते हैं and then let's select both of them and just make them small.
अब अपोजिट साइड के लिए कुछ नहीं करना है, हम लोगों को इन दोनों को सिलेक्ट करना है। Let us just combine them, edit mesh में कंबाइन कर लेते हैं एंड कंट्रोल डी दबा के हम लोग इसका एक कॉपी तैयार कर लेंगे। क्लोज करते हैं इसे और यहाँ पे स्केल z axis में इसे -1 कर लेंगे ताकि ये कॉपी बन जाए और हम लोग इसे यहाँ पे ऐसा रख सकते हैं। अब हम लोगों को एक चीज़ और करना है, मॉडिफाई में जाने के बाद में हम लोग यहाँ पे इसके ट्रांसफॉर्मेशन को फ्रीज कर देंगे ताकि ये रीसेट हो जाए, ये भी रीसेट हो जाए। तो जैसे ये 0 0 है वैसा ये भी 0 0 हो जाना चाहिए। हिस्ट्रीज डिलीट कर ले अगर आपका काम हो चुका है तो। And now you can see this is how it looks like. तो अगर आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट्स हैं, सिमिलर ऑब्जेक्ट्स हैं, तो सबको अनरैप करने की ज़रूरत नहीं है, आप सिंपली क्या कर सकते हैं उसे कॉपी कर सकते हैं। Then ये सेम स्पीयर जो है हम लोगों को यहाँ पे इस मेटल वाले पीस के ऊपर रखना है। तो I just go to separate, select this center pivot, control D दबाऊंगा, कॉपी करूंगा और मूव करके यहाँ पे लेके आके रख दूंगा। ठीक है, लाइक this. इसे थोड़ा रोटेट करके रखना होगा कुछ ऐसा। एंड सेम पीस हम लोग शिफ्ट दबा के कॉपी करके यहाँ रख लेंगे। Now I can select both of them and combine कर लूँगा मैं इसे। Control D, -1, scale -1 हम लोग करेंगे z axis में एंड इसे हम लोग यहाँ पे इसे प्लेस कर देते हैं। ठीक है, अब इसका बेनिफिट क्या होता है कि ये सारे यूवीज ना एक ही जगह पे होंगे। मतलब ये अगर हम लोग देख लें इन पीसेस के और इनके जो यूवीज हैं वो सारे एक ही जगह पे होंगे। तो मतलब जब हम लोग यहाँ पे टेक्सचर बनाएंगे तो हम लोगों को अलग अलग टेक्सचर बनाने की ज़रूरत नहीं है, एक ही पे बनाएंगे तो ये सारे टेक्सचर सब पे अप्लाई हो जाएंगे। अगर आपको आइडेंटिकल टेक्सचर भी चाहिए तो, अगर आपको रैंडमनेस चाहिए होगा तो आप इन यूवीज को अलग अलग करके रख सकते हैं ऐसे। ठीक है, तो you can just separate them. ये एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप्ड है तो आप चाहिए तो इन्हें सेपरेट करके रख सकते हैं। तो ये भी ऑप्शन आपको मिल जाता है, तो ओवरलैपिंग करके भी आप इसे रख सकते हैं। Let me just select this piece and separate कर लेंगे and I can just move them. Alright, ऐसे यहाँ पे ऐसा और ऐसा, तो ये आपका ऐसा बन गया। तो इसे आप सेपरेट पीसेस भी रख सकते हैं। If you want random textures तो आपको अलग अलग टेक्सचर सब बटन्स पे तो आप अलग अलग उसे रख लें। ठीक है, तो ये और ये हमारा हो चुका है टेक्सचर। ठीक है, सेम चीज़ इसके साथ भी आप कर सकते हैं। इसे भी अगर आप अलग रखना चाहते हैं तो आप इसे अलग रख सकते हैं लाइक this.
Okay, अब बारी आ जाती है फाइनल इन दो पीसेस की, तो इसे भी हम लोग अनरैप करते हैं। तो this are going to be simple one. Select करना है, यूवी में जाना है, वाई एक्सेस में प्लेनर प्रोजेक्शन कर देना है, that's it. Select करेंगे दोनों को और अगर हम लोग अप्लाई करें यहाँ पे एक एग्जिस्टिंग लैम्बर्ट मटेरियल तो you can see how the texture looks like. Select करके इसे हम लोग फोर्थ टेक्सचर सेट में या फिर ये हमारा जो यूडिम है, ये टेक्सचर सेट है, वहाँ पे हम लोग इसे रख देते हैं कुछ ऐसे। अब बारी आती है इसकी, इसे अगर हम लोग सेलेक्ट कर ले शिफ्ट आई तो you can see this was a tube pipe जैसा हम लोग ने लिया था, तो ये एक पाइप जैसा शेप है, तो ये सर्कल है, बट मुझे इसे फ्लैट ओपन करना है। जैसा कि हम लोग यहाँ पे एग्जिस्टिंग देख सकते हैं कि ये ऐसा ही शेप हम लोग को चाहिए, बट करंटली ये क्या है, फ्लो में नहीं जा रहा क्योंकि यहाँ पे एक सीम नहीं है। तो अगर मैं यहाँ पे पकड़ूँ तो you can see ये ऐसा रिंग जैसा यहाँ पे भी प्रेजेंट हो रहा है, तो एक सिलेंड्रिकल शेप जैसा है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, कट करूँगा। तो I just double click on this edge and apply a cut like this. Then I go to UVs, select all the UVs। अब ये वाई we axis में, यानी कि जो हमारा यू और वी होता है, ये we axis में ये प्रॉपर है, it is straight, ठीक है। सिर्फ हम लोगों को क्या करना है, इसे यू में अनफोल्ड करना, मतलब ऐसा एक्स एक्सिस में। So will say unfold along U not V। अगर आप ये अनफोल्ड करोगे तो देखो ये ऐसा हो जाएगा, ये दोनों में ऐसा, तो ये सर्कल बनेगा। मुझे सर्कल नहीं चाहिए, ठीक है। मुझे सिर्फ क्या करना है, इसे एक ही एक्सिस में ओपन करना है, because ये वर्टिकली तो स्ट्रेट है और प्रॉपर है। So will say unfold along U axis. So now you can see ये ऐसा ओपन हो जाएगा। अब हम लोग क्या कर सकते हैं, इसे बोलेंगे स्ट्रेटन यूवीज, ठीक है। तो ये ऐसा हम लोगों को स्ट्रेटन होके मिल जाएगा लाइक this. यहाँ पे भी आप चूज कर सकते हैं कि कैसा आपको स्ट्रेटन उसे करना है। I can just select this thing, you can just manually do the flattening. आप ऐसा मैनुअली इसे फ्लैटन कर दो और ये आपका टेक्सचर अनरैपिंग होके आपको मिल जाएगा like this. So just in two steps आपने इसे अनफोल्ड कर दिया प्रॉपरली, ताकि जब आप इस पर टेक्सचर पेंट करें तो स्ट्रेट लाइन देंगे तो ऐसे कर्व जाएगा। हम लोग नंबर से देख सकते हैं कि नंबर कैसे इसके ऊपर राउंड में ट्रेवल कर रहे हैं। तो this is what we wanted. Alright, तो 1 2, चलिए इसे हम लोग स्पेस आउट कर देते हैं, ठीक है। तो सबको हम लोगों को देख लेना है कहाँ पे है और उनको पोजीशन कर देना है प्रॉपरली, ओके, ताकि एक दूसरे के ऊपर ना चले जाए वो।
Okay okay and okay, so let's just double click this and इसको यहाँ पे रखते हैं। इनको हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे, इनको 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 ऐसा सिलेक्शन कर लेते हैं और इसे हम लोग कहीं और रख सकते हैं, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल मैंने इसे स्कैटर कर दिया इस तरह से। फाइनली जब हम लोग इसे करेंगे तो इसे हम लोग अच्छे तरीके से पोजीशन कर देंगे। ओके, तो ये हमारा सारा का सारा जो यूवीज़ है इस तरह से एडजस्ट हो चुका है। अगर आप इसे सेपरेट इंडिविजुअल टेक्सचर सेट में रखना चाहते, अलग अलग टेक्सचर बनाना चाहते तो आप इसे ऐसा रख सकते, या फिर अगर आप एक ही टेक्सचर बनाना चाहते या आप नहीं चाहते कि आपको अलग अलग टेक्सचर सेट मिले और आप फोटोशॉप में जाके या फिर आप सब्सटेंस पेंटर बारी जैसे सॉफ्टवेयर में जाके अगर आप टेक्सचर्स बनाना चाहते तो वो एक ही सेट में आवे, इसलिए आप क्या कर सकते हैं, आप इसे एक सिंगल शेल में लेआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको लेआउट का ऑप्शन मिलेगा, तो आप यहाँ पे लेआउट कर सकते हैं। तो जैसे मैं इसे लेआउट पे क्लिक करूँगा so you can see Maya क्या करेगा, ऑटोमेटिकली सबको रिसाइज और पोजीशन करके यहाँ पे हम लोगों को एक ही सिंगल शेल के अंदर उन्हें रख के दे देता है। ठीक है, तो ये सेपरेट अब शेल्स नहीं आए, ये एक ही शेल के अंदर सारा हमारा पीस आके पोजीशन हो चुका है लाइक this. तो ऐसा भी हम लोग क्या कर सकते हैं, इसे रख सकते हैं एक ही पीस में। या फिर अगर आप हाई क्वालिटी टेक्सचर्स बनाना चाहते हैं, आपको ज़्यादा कंट्रोल चाहिए, डिफरेंट मटेरियल डिफरेंट लुक आना चाहिए, तो आप इसे इंडिविजुअल शेल पे रखें और अलग अलग मटेरियल्स आप या टेक्सचर्स को आप क्रिएट कर सकते हैं। ऑलराइट, तो ये सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे जैसे जैसे आप टेक्सचरिंग और बाकी काम करना स्टार्ट करेंगे, तो ये आपको बहुत यूज़फुल मिल जाएगा। ऑलराइट गाइस, तो यहाँ पे हमारा एक्स पूरी तरह से हो चुका है अनरैप। ये हमारे यूवीज हैं और ये हमारा एक्स है। अब ये टेक्सचर के लिए है रेडी। अब आप इसे ले जा सकते हैं सब्सटेंस पेंटर या इन यूवीज को एक्सपोर्ट कर सकते हैं फोटोशॉप में, और फोटोशॉप में आप टेक्सचर बनाना स्टार्ट कर सकते हैं जैसे हम लोगों ने बुक के लिए बनाया था। ठीक है, तो इसी तरह से सेम इसे भी आप क्या कर सकते हैं, एक्सपोर्ट करके टेक्सचरिंग का काम स्टार्ट कर सकते हैं। ऑलराइट गाइस, तो आज के ट्यूटोरियल में फाइनल सीरीज़ में इस अनरैपिंग के यहाँ तक। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई रहेगी। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें एंड आपके फीडबैक्स मेरे साथ शेयर करें और बताएं कि कैसे आपको लग रहे हैं मेरे ट्यूटोरियल सीरीज़, क्या आप लोगों को नॉलेज मिल रही है, आप कुछ लोग इससे कुछ सीख पा रहे हैं या नहीं। तो प्लीज़ अपने फीडबैक्स ज़रूर दें कमेंट के थ्रू। कमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, प्लीज़ आप लोग कमेंट नहीं कर रहे, प्लीज़ कमेंट करें। ठीक है, I request you guys. Alright, so आज की क्लास में इतना ही। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए good bye and take care.